तो दोस्तों पर फिर से आप सबी लोगों का स्वागत है नए टॉपिक के साथ और आज का टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूँ आल अबाउट कंस्ट्रक्शन प्रोसीजर यानि कि कोई भी जब एक प्रोजेक्ट स्टार्ट होता है बिल्कुल इनीशियल स्टेज यानि कि बिल्कुल जीरो स्टेज से तो उसका स्टेप बई स्टेप क्या-क्या प्रोसेस होता है और दूसरा यानि कि एक सिविल इंजिनियर के लिए इस सारे segments में क्या-क्या job opportunities हैं तो इसको मैं आज बहुत ही एक basic concept के इसाब से समझाऊंगा कि कि किसी भी एक project में क्या-क्या चीज़े involve रहती हैं यानि कि किसी project को बनाने के लिए तो चलिए दोस्तों आज का topic start करते हैं और सबसे पहले हम समझते हैं concept stage को यानि कि concept stage होती क्या है इसका एक पूरा breakup क्या है अगर मैं बात करूं national building code of India की जिसमें जो project को define किया गया है यानि कि आपके buildings के project को तो basically साथ से आठ टाइप की projects में define किया गया है जिसमें main है आपके residential project यानि कि जिसमें लोग रहते हैं commercial projects यानि कि जो आपकी offices बगरा की building होती है retail या फिर mall यानि कि जो आपके shops या फिर mercantile building होती है इंडस्ट्रियल यानि कि आपके factory के projects हो गए hotel institutional यानि कि आपकी कोई university या college है hospital है या फिर आपका mixed land यूज है तो इन पेसिस के criteria में उनको final किया गया है और इनी के base पे यानि कि जब भी आप कोई city का map देखते हो तो उसमें आपको क्या देखता है zoning plan और zoning plan पे मैंने video बनाई थी मैंने आपको बताया था कि कि किसी भी city के map में yellow color, green color, blue, red तो उन सारे color का परपज होता है इन projects के basis पे यानि कि वो जो land है वो किस project के लिए book की गई है तो concept stage में आपको दो चीज़ें सबसे पहले देखनी पड़ती है कि कि किसी city में आप कौन सी zoning plan में land ली है और उस zoning plan के according आपका कौन सा project आएगा तो यानि कि मैं मान लेता हूँ कोई एक land हमने procure किये किसी company ने और वो है आपके residential zone के लिए यानि कि उसमें residential project आना है ठीक है तो यह concept stage में हमारा decide हो जाएगा फिर हम बढ़ जाएंगे pre construction stage की तरह अब हमें सबसे पहले क्या चाहिए होगा यानि कि हमारी land acquire होगी zoning plan के according और हम हमारा project is residential हम जिस city या फिर जिस state में हैं तो सबसे पहले हमें उस लेना होगा उस project के लिए license और वो license हमें देगा उस city या state का urban या फिर town country planner तो उससे पहले यानि कि approval लेने से पहले आपको study करना पड़ेगा उसका building by laws यानि कि हर city हर एक state का building by laws होता है जिसको आप study करके यानि कि उस project के लिए license के लिए apply करोगे और एक project को पूरा करने के लिए different different department से आपको 30 से 35 अप्रूवल यानि कि 35 government अप्रूवल लेने पड़ते हैं तो अब यहां से आपका start हो रहा है license का procedure बहुत ही ध्यान से समझेंगे starting में थोड़ा boring लगेगा लेकिन बाद में हापको सारी चीज़े clear होने लगेंगे और यही जो एक दो तीन चार यानि कि इन चार step को समझेना बहुत ही जरूरी है इसके sequence को ठीक है तो यानि कि हमने क्या किया कि उसके building by laws के according zoning plan में इस project के लिए license apply किया इसके बाद में क्या ह होगा कि जो town या country planner होगा वो पहले decide करेगा कि यह project है और उस zoning plan के according है या नहीं है तो वो उसको sanction करके देगा यानि कि फिर वो बोल देगा आपका land होके है आपका project का concept होके है अब आप हमें हमारे by laws के according एक architectural plan submit करो कि आप project कैसा पनावगे तो यहां पर आपको जरूरत पढ planning या फिर जो भी सबसे पहले क्या करेगा उस bylaws को अच्छे से study करेगा कि वो जो bylaws है यानि कि आप जो भी project बना रहे हैं तो उसमें क्या रहेगी public रहेगी तो public की safety facility उसकी amenities के हिसाब से कि वो कैसे एक अच्छा project हो सकता एक public के लिए तो वो सारे criteria पूरा करता है हर एक city estate का bylaws तो वो बुलेगा कि आप bylaws पढ़ लीजिए bylaws के according आप अपना architectural plan हमें submit कर दीजिए तो आपने architectural plan बनाया उस project का और वो फिर आपने town country plan को submit किया ठीक है तो उसने study किया यानि कि उसने सारी चीजें चेक कि bylaws के according और उसने इस पे आपको अप्रूब ले दी यानि कि आपक architectural plan अब अप्रूब हो गया है फिर वो आपको टाइम देगा तीन महिने का यानि कि वो बोलेगा कि आपका architectural planning तो अप्रूब है यानि कि अच्छा है इसके बाद में हमें यह बताओ यह building run कैसे करेगी यानि कि इसमें पानी कैसे आएगा या फिर उसका जो भी public रही उसकी जो प्लानिंग यानि कि जो आपका प्लान अप्रूब हुआ है उसी के बेस पर आपको डिजाइन कराना होगा services यानि कि MAP आपका हो गया mechanical E हो गया electrical T हो गया plumbing तो इसका design भी आपको submit करना पड़ेगा फिर से इसी department को जब वो department आपका अप्रूब कर देगा किस चीज को इन दोन पालेगा यह दोनों चीजें ठीक हैं हमारे बाइलाउस के norms के according ठीक है तो फिर यह ड्रॉइंगे आपकी चली जाएंगी दोनों ड्रॉइंगे structural consultant के पास में यानि कि तब आपका on board होता है structure consultant क्योंकि structure consultant आपकी जो ड्रॉइंग है उसी के basis पे कहा column आना है उसकी कितनी यानि कि फिर वो survey करेगा आपकी land का कि आपकी मिट्टी की bearing capacity कितनी है उसमें foundation कौन सी आईगी उसमें columns आएंगे shear walls आएंगे वो सारा एक structural proper design करके देगा आपके इसके basis पे तो यह आपका हो जाता है structural designing on board और इसमें सबसे most important चीज़रू ध्यान रखें कि जो bylaws है और जो भी architectural planning है यह आपका FAR के concept पे होती है और FAR बहुत ही important है किसी भी project के लिए क्योंकि यह vary करता है अलग-अलग type project के लिए अलग-अलग percentage में अब आपका जो आप लोग चीज़ें देखते हो पढ़ते हो समझते हो यानि कि अब आपका यहाँ पर क्या हो रहा है कि आपकी सारी drawing ने आ के दो होते हैं सिविल का अलग रहता है यानि कि सिविल और फिनीशिंग का और MEP का अलग रहता है जो mechanical electrical plumbing का है यानि कि इनके business पर आपकी quantity निकल जाएगी quantity के बाद में आ जाएगा आपका costing engineer यानि कि यह आपको फिर cost बता देगा तो इसके business पर आपका क्या बन जाएगा ए उससे पहले आपका एक preliminary budget और होता है यानि कि मैंने आपको बताया था जो कि आपका thumb rule basis पे होता है जिसको FAR की basis पे बनाया जाता है यानि कि FAR की concept के base पे ठीक है तो अब आपका जैसी final budget अपरूब हुआ तो फिर आपको करनी होती है एक master planning कि वो project कितने time में बनेंगा उसमें क कौन सी चीजों पर focus करना है तो यानि कि जब आपका master plan आपका बनके ready हो जाएगा यानि कि इसको strategic planning भी बोलते हैं कि कैस जो को fund flow है पैसा कहा से आएगा हमें किस-किस stage में कितना पैसा चीए तो वो सारा एक overall plan करके दे देगा जिसको हम लोग बोलते है master planning और यही master planning जब जाता है कि कौन कौन सी critical stage है जो की आपको control करनी है और cost controller यानि कि cost controller आएगा आपका contracts और टेंटरिंग के बाद में जैने कि master जो आपका schedule बना है यह पूरा schedule सीधा दे दिया जाता है contract department को यानि कि contract department को हम लोग बोल देते हैं कि यह हमारा master schedule है और अब हमें जाना है construction stage में या उसके साबसे vendor है contractor है वो आप डूंड कि लाओ और हमें यह काम start कराना है तो जब contracts या फिर टेंडरिंग किसी भी contractor को जब onboard कर देता है site पे यानि कि उसने काम award कर दिया और आपका काम site पे start हो गया तो जैसे ही काम award होगा तो आपका cost controller की activity भी start हो जाती है कि हमारा budget कितना था और हमारा award कितने में हुआ और इसके बाद में धीमे धीमे जैसे आपकी billing वगेरा होगी तो वो सारी चीजों को track करता रहेगा costing को तो यानि कि एक बहुत ही अच्छी post होती है cost controller की भी अब मैं बात करने जा रहा हूँ construction stage की बहुत ध्यान जी समझे जैसे ही आपकी construction stage start होती ह तो सबसे पहले आपको चाहिए होता है surveyor यानि कि वो क्या करेगा जो भी आपका plot है या जो भी foundation है उसका layout वगेरा marking जो भी उसको करना है वो सारा काम करता है surveyor इसके बाद में आप सभी लोग जानते हैं जो हमारा site engineer है जो site पे काम कराता है इसके बाद में जो भी site पे काम ह हो रहा है तो उसके लिए में चाहिए होता है quality engineer यानि कि जो testing काम देखता है site पे overall चाहिए material हो चाहिए किसी भी टाइप की testing क्यों नहीं हो इसके बाद में होती है आपकी construction planning यानि कि जो site पे construction को plan करेगा ठीक है और यहां आपकी master या फिर strategic planning थी यह दोनों में बहुत different होता ह है इसके बाद में आ जाता है आपका billing engineer यानि कि जो भी आपकी site पे काम कर रहा है तो उसके आपको billing भी करनी होगी इसके बाद में आपका जाता है MEP engineer यानि कि mechanical electrical या फिर plumbing जो आपकी services बगएरा का काम देखेगा इसके बाद में आपका जाएगा interior engineer इसके बाद में और जो departments ह होते हैं जैसे store engineer है या फिर आपका safety engineer है इसके बाद में फोर्मैन है supervisor है टाइमगीपर है और एक admin तो यह मलब core job है यहने कि जो जनरली हर एक site पर आपको देखने को मिलेगी तो यह सारी चीज़े आपके आ जाती है construction stage में और जब आपका construction पूरा हो जाता है तो फिर हम यहां से move कर जाते हैं operational या फिर पोस्ट construction stage में तो पोस्ट construction stage और या फिर operational stage बहुत ही अच्छी लाइन है एक civil इंगिनर को अगर उसको एक थोड़े से आइडिया के बारे में अगर उसको नौलेज हो यानि कि आप ऐसे आइडिया लगा सकते हैं कि इंडिया के अंदर कितने सारे इतने टाइप के प्रोजेक्ट्स ह करने के लिए फैसिलिटी इंगिनियर या फिर मैंटिनेंस इंगिनियर से विल MEP या फिर अधर काइंड और वर्क्स के लिए यह भी इंगिनियर रखे जाते हैं जो कि एक सिवल इंगिरी में आते हैं तो बिसकली यही सारी टाइप का एक क्रेटेरिया था जो मैंने आपको तो दोस्तों आप सोच रहे होगे कि आज की वीडियो का परपच क्या था तो दोस्तों बिसिकली मेरा परपच यह था कि जब भी कोई भी एक इंगिनियर है तो उसको एक आईडिया जरूर होना चाहिए किस चीज का कि आपकी कंस्ट्रक्शन स्टेज स्टार्ट होने से पहल के जब आप जन्रली अपनी साइट पर देखते हो लेकिन जो क्लास है या फिर जो लिमिटेड लोग है वह आपके प्री कंस्ट्रक्शन स्टेज की क्याटेगरी में आते हैं यानि कि इसके लिमिटेड लोग हैं और मार्केट में डिमांड ज़्यादा है तो इसकी वज़े स प्री कंस्ट्रक्शन स्टेज में काम करने वाले उन्जीनर्स की सेलरी बहुत ही जदा होती है कंपेर टू कंस्ट्रक्शन स्टेज तो यानि कि आपके अंदर एक क्यूरी सिटी बनी रहे चीजों को जानने के बारे में तो यह बिसिकली मेरा परपस था आज की वीडियो का अगर मैं बात करूँ बाइलॉज बगेरा कि तो बाइलॉज बगेरा एक अपने आप में बहुत बड़ा टॉपिक है अगर कोई बनाना चाहे तो इसके उपर एक पूरा चैनल भी बना सकता है बाइलॉज को लेके तो यह सारी चीज़ें मैं कवर करूँगा धीमे धीमे और आ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी थोड़ा सा एडिया लगा होगा अगर आपको पसंद आई है तो आप इसको लाइक करें अपने दोस्तों के साथ सेयर करें और चैनल को जरूर सस्क्राइब करें और मुझे कमेंट बोक्स में जरूर बताएं अगर आपके कोई तो ठीक है दोस्तों फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ